Welcome and good morning all. One word substitution में आज हम पांच वर्ड्स जो देखने वाले हैं। पहला वर्ड है मैट्रिसाइड, दूसरा है मिसनथ्रोप, तीसरा मोर्टल, चौथा म्यूजियम और पांचवा manuscript. सबसे पहले इन सब का हिंदी में प्रोनाउंसिएशन लिख लेते हैं। इसे बोलते हैं मैट्रिसाइड, दूसरा है मिसनथ्रोप, इसे बोलेंगे मिसन थ्रोप, यह है मोर्टल, आप सबको ऐसे आता है लिखना। म्यूजियम सबको आता है फिर भी म्यूजियम, और यह है manuscript, manuscript. तो इस तरह से हमारे पांच वर्ड्स आज के हैं। मैट्रिसाइड की हिंदी होती है मातृ हत्या। मातृ हत्या मतलब माता की हत्या, मदर की हत्या। तो जहां पे इधर साइड वर्ड होता है सी I D, तो अगर अगर इस यहाँ पे साइड है तो इधर जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स है उसमें मर्डर होना चाहिए। और ऐसे ही matri is related to mother, तो यहाँ मदर भी रहेगा। तो इस तरह से होगा the murder of one's own mother, अपनी खुद की माँ की हत्या करना, हत्या, अपने खुद की माँ की हत्या को बोलते हैं मैट्रिसाइड, मातृ हत्या। दूसरा है मिसनथ्रोप, मनुष्य द्वेषी। मिसनथ्रोप ऐसे पढ़ेंगे आप, मिशन और फिर पढ़ेंगे थ्रोप, हिंदी है मनुष्य द्वेषी। देखिए ग्रुप ऑफ वर्ड्स, मैनकाइंड मतलब होता है मानव, मनुष्य, मनुष्य। और हेट्स मतलब क्या होता है? जो घृणा करता है, द्वेष करता है, जो द्वेष करता है, हेट्स मतलब द्वेष करता है। वन who मतलब वह जो, वह जो द्वेष करता है मैनकाइंड मतलब मनुष्य से, वह जो मनुष्य से द्वेष करता है तो क्या कहेंगे? मनुष्य द्वेषी कहेंगे। तो यही मनुष्य द्वेषी है। हिंदी तो समझ गए आप, लेकिन इंग्लिश याद रखना पड़ेगा आप सबको। मिसनथ्रोप बोलते हैं इसको, मिसनथ्रोप उच्चारण लिखा है मैंने। दूसरा है मोर्टल। मोर्टल मतलब नश्वर। नश्वर का मतलब होता है जिनका नाश होना निश्चित है। आपको पता होना चाहिए कि इसका अपोजिट होता है, वर्ड होता है इमोर्टल। इमोर्टल मतलब होता है अमर। अमर मतलब जो कभी मरता नहीं है। तो इसका अपोजिट वर्ड है ना, अब जब अपोजिट वर्ड का मतलब अमर जो मरता नहीं है, तो इस इमोर्टल का अपोजिट वर्ड जो नश्वर है, इसका मतलब जिसका नाश होता है। तो इसको लिए ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है सब्जेक्ट टू डेथ, मृत्यु की स्थिति, जिसकी मृत्यु की जो मृत्यु के अधीन होता है, सब्जेक्ट मतलब अधीन कहेंगे यहाँ पे, अधीन, जो मृत्यु के अधीन होता है उसे बोलते हैं mortal, नश्वर। मृत्यु के अधीन, सब्जेक्ट टू डेथ मतलब मृत्यु के अधीन, तो जो भी मृत्यु के अधीन होंगे उनको कहेंगे mortal। याद रखेंगे आप। इसका ऑपोजिट भी याद रखेंगे, इमोर्टल, I double M होता है, हिंदी होती है अमर। फिर जो अनदर वर्ड है that is museum. Museum की हिंदी आप सब जानते हैं, संग्रहालय है। और संग्रहालय किसे कहते हैं? संग्रहालय एक बिल्डिंग होती है, बिल्डिंग में बहुत सी वस्तुएं, ऑब्जेक्ट्स, कला की, इतिहास की, विज्ञान की प्रदर्शित की जाती हैं, तो उस बिल्डिंग को बोलते हैं म्यूजियम। हम्म तो building on which objects illustrating art, history, science etcetera displayed, मतलब ऐसा भवन जहां पर आर्ट, हिस्ट्री, साइंस प्रदर्शित करने वाली वस्तुएं डिस्प्ले की जाती हैं, दिखाई जाती हैं, उसे बोलते हैं म्यूजियम, संग्रहालय। Last word is manuscript. Manuscript मत हिंदी होती है पांडुलिपि। आपने हिस्ट्री में देखा होगा कि हिस्ट्री में जो हिस्ट्री है उसके जानने का जो सोर्सेस हैं उसमें manuscript भी हैं, बहुत से manuscript मिले हुए हैं। हम उन manuscripts के आधार पे हम कहते हैं कि हड़प्पा सिविलाइजेशन में आग था या लोग क्या खाते थे, कौन कौन से जानवर थे। तो ऐसे ही जब हम किसी कागज पे हाथ से लिखते हैं तो और उसे फिर हम संरक्षित रख लेते हैं, सिक्योर रख लेते हैं, तो उसे बोलते हैं manuscript, पांडुलिपि, जो कि इतिहास में हुआ है और आज भी हम सब करते हैं। कुछ बातें हाथ से लिख लिए पेपर पे और उसे हम फिर सिक्योर सुरक्षित रख लिए, तो उस सुरक्षित रखी हुई वस्तु को जिस पे हाथ से लिखा गया है कहेंगे manuscript, पांडुलिपि। तो इस तरह से वन वर्ड Substitution में हमारे पांच वर्ड्स, मैट्रिसाइड मातृ हत्या, the murder of one's own mother matricide, then misanthrope मनुष्यद्वेषी, one who hates mankind misanthrope, mortal नश्वर, सब्जेक्ट टू डेथ वह जो मृत्यु के अधीन होते हैं तो mortal कहलाएंगे। Museum, building on which objects illustrating art, history, science etcetera are displayed, museum. Manuscript पांडुलिपि, a paper written by hand manuscript. ये आप ध्यान रखेंगे। Thank you very much.